दोस्तों के सिवाब सभी उमीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होगे आज के शुडियो में हम लोग छोटी से एक अन्बोक्सिंग करने वाले हैं जिसके अंदर लटप रहने वाला है आप यहां पर देख पा रहे हो डेल का है, वेस्टर रॉल सिरीज के अंदर है 3400 सिरीज के अंदर है, बलेक क्लियर के अंदर ठीक है, जिसके अंदर HD डिस्प्लेय 14-0 है, अगर प्रोसेसर की बात करें तो Core i3 11-Gen प्रोसेसर है, 4G, G4 प्रोसेसर है कि यह laptop किस तरीके से है, और क्या performance है, student के लाइक, business के लाइक या आप टेली में वर्क कर रहे हो, या चोटा मोटा video editing कुछ कर रहे हो तो उसके लिए कैसा laptop है, इसके लिए हम लोग बात करने वाने है वीडियो सुरू करने से पहले चैनल को subscribe हो, पका कर ले तो चलिए बिना time waste के वीडियो सुरू करते हैं, अलो दोस्तों, मैं सत्यपाल सर्मा, टेकनिकल दोस्ट इंडिया की चैनल में आपका इस बोक्स को हम लोग अन्बॉक्स करने वाले हैं और आपको दिखाने वाला हूं कि इसके अंदर हमें क्या क्या मिलने वाला है तो चलिए चलते हैं इंडिया में तो यह mostly नहीं लगती बट बाहार में लगती है तो यह power code हमें किस काम की नहीं है यह दूसरी power code हमें यूज करनी है अब में बात करते हैं laptop की, तो laptop अंदर से किस सरीके से है, क्या है वो थारा नहीं नहीं तो यह कुछ papers है इसके अंदर आपको security भी मिल जाती है, इस antivirus की तरब से आपको पूली security हो मिलने वाली है laptop के अंदर तो अब laptop की बात करें तो इस ताइब से आपको laptop का look मिलने वाला है तो आपको दे रखा है Core i3 processor है, जो 11 generation का logo कुछ इस तरीके से आता है बाकि आप laptop का look हो देख लो तो look अपने बात करें तो उरी की पूरी body है, वो plastic body मिलने वाली है और पीछे आपको काफी है, वो smoothness feel होने वाला है, बटन की बात करें और पोर्ट की बात करें तो हम लगों पोर्ट क्या-क्या मिलने वाला है, यहाँ पे आपको 2 USB पोर्ट मिल जाएगा audio jack मिल जाएगा, HDMI मिल जाएगा, यहाँ एक LAN पोर्ट अवो भी मिल जाता है कि laptop में Ubuntu software रगो किस तरीके से होने वाला है, तो चलिए चलते हैं laptop को on कर रहा है, यह Windows से अलग है Ubuntu, अगर आप लोग इसके अंदर Windows installation करना चाहो तो भी आप Windows install कर सकते हो, Windows 10, Windows 11 अब आप पीछे से Ubuntu software installation किया हूँ आता है, आप Windows install लगो कर सकते हों उसके अंदर, अबन्तू का logo आ गया है study के लिए best है, अगर कोई बच्छा study यूज में ले रहा है, तो Ubuntu उसके लिए best software है यहांपे आपको जाना है ? English language आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहांपे आपको continue कर देना है उसके बाद आपको कुछ term policy condition है उनको आपको यहांपे simply क्या करते है ? यहांपे continue कर देना है और अगर आप Ubuntu windows system डे इंस्टॉल करना चाहते हो तो भी वह कर सकते हो तो उसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाते दें दूँगा, इससे आप आप वो बिद्दिया कर सकते हो, यहां पर यहां पर आपको सिंपली अपना पासवर्ड सब डालना है, और यह सारा संविट करना है, अबन्तु का कुछ जो टाइटल है वह इस तरीके से जो इसके अंदर विंडो इंस्ट्रोल ले हो कर सकते हो अब बंतु कीज़िए आप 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 विंडो इंस्ट्रोल भी कर सकते हो तो मैंने चोटी जानकारी देने की कुछिस की आई-उप वीडियो आपके लिए हेलफल रहेगा तो एसे ए टेकनिकल से एलेटड और वीडियो तक लिए काटा बाई बाई दन्यवाद जहें दो